लवली, ये है मेरा फेस्बुक का आज का प्रवचन, प्यूटिफुल संसेट संसेट बहुत पसंद है तुम्हें, जी आंटी, मुझे ना, संसेट के कलर्स पसंद है, दे वेरी सूधें, आपको भी मुझे इसलिए फसंद है, क्योंकि थोड़ी देर में ये मुझे मेरे सपनों के नजदीग ले जाएगा सॉरी, मैं समझी नहीं बेटा, हमारी जिन्दी की सपनों और उमीदों की बीची तो जूलती रहती अरे हाँ, वो तुम फेस्बुक के बात कर रही थी न, मेरे लिए किसी को डूण दोगी ओ, ओके बताएगे, क्या नाम है? साहिल कोली S-A-H-I-A S-A-A ओके ये हैं? साहिल जी और मैं फेस्बुक पे फ्रेंज नहीं है न, तो मैं इनका प्रोफाइल पूरी तरह नहीं खोल सकती भी बात नहीं बेटा ठीक है क्या बात है आउंटी? आप जानती है इनको? बेटा है मेरा दूर चला गया मुझसे बहुत दूर बच्चे जब छोटे होते हैं न तो चाहे जितना घुस्सा करें जिद करें माबाप उन्हें मना ही लेते लेकिन जब वही बच्चे बड़े हो जाते हैं तो माबाप की छोटी सी बात भी उन्हें घुस्सा आ जाता है और छोड़के चले जाते हैं मेरा साहिल भी मुझे छोड़ के चला गया मैंने उसे बहुत ढूणने की कोशिश की जब वो यहां से गया था न, तो मेरी बहु प्रेगनेंट थी अब तक तो उसका बच्चा साड़े तीन साल का हो गया होगा पोता है या पोती मुझे तो ये भी नहीं मालूम रोज यहां आकर बैट जाती हूँ और एक कलपना में जीती हूँ कि मेरा पोता या पोती कैसा दिखता होगा जब तुम से फेस्बुक का नाम सुना न, तो सोचा की शायद मेरी कलपना को आकरती मिल जाएगी हर बाकी कि जिन्दगी बस उसी सूरत को देखते हुए बिता दूंगी कमाल है आंटी आपने अपनी जिन्दगी का इतना बड़ा खम इस प्यारी सी मुसकुराहट के साथ सुना दिया रोते हुए तो सभी आते हैं दुनिया में लेकिन जिन्दगी को उसको राते हुए जीना सीखना चाहिए चलती हूँ थेंकि बेटा कितनी अजीब बात है सोशल नेटवोरकिंग साइट्स पे हम अपनी जिन्दगी पूरी दुनिया के साथ शेयर कर बैठते हैं पर अपनी इसी जिन्दगी को अपने ही माबाप के साथ शेयर करना ज़रूरी नहीं समझते लव यूर पेरिंस जिस तरह से आपको उनकी जरूरत थी बच्पन में अब उनको आपकी जरूरत है कर दो कि जरूरत कर दो कि जरूरत है